जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश जेल प्रहरी एग्जाम 2020 में पूछे गए mp gk के महत्वपूर्ण प्रश्न, जो आने वाली एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, नरसिंहगढ़ कहाँ स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में स्थित है। तो यह जो क्वेश्चन है यह 15 दिसंबर 2020 की शिफ्टों में पूछे गए थे। नरसिंहगढ़ मध्य प्रदेश के राजगढ़ जिले में स्थित है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 43। तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है दोस्तों वह हम पढ़ चुके हैं, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर आसानी से मिल जाएगा, या फिर आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो अब हम पढ़ रहे हैं इसका सेकंड पार्ट। यहाँ पर क्वेश्चन है नेक्स्ट जो पूछा गया था वह है, प्रभाष जोशी पुरस्कार का संबंध किससे है? तो आंसर होगा मलखंब खेल से। प्रभाष जोशी पुरस्कार का संबंध मलखंब खेल से है। मलखंब मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर होगा मंडला व बालाघाट जिले में। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मंडला जिले में विशेषकर पूछा जाता है, और कभी-कभी आपको दो ऑप्शन दे दिया जाए तो आप मंडला, मंडला और बालाघाट दोनों ही लगाएंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था, पीथमपुर किस जिले में स्थित है? तो आंसर होगा धार जिले में। पीथमपुर मध्य प्रदेश की औद्योगिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है और यह धार जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पूछा गया था, नागाजी का मेला किस लिए जाना जाता है? तो आंसर होगा पशुओं के लिए। नागाजी के मेले में पशुओं का क्रय विक्रय किया जाता है, यह पशुओं के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, विनय पत्रिका के लेखक कौन है? तो आंसर होगा तुलसीदास। दोस्तों यदि आपको मध्य प्रदेश के मेलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखना है तो आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से आसानी से देख सकते हैं, या फिर मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसकी लिंक डाल दूंगा, जिसे आप जरूर देखें क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न जरूर आते हैं और mp POLICE Constable exams के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, रॉबिनहुड के नाम से किसे जाना जाता है? तो आंसर होगा टांट्या भील को। टांट्या भील को मध्य प्रदेश के रॉबिनहुड के नाम से जाना जाता है। यह आदिवासी क्रांतिकारी थे। इनका जन्म मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया था, मानसिक पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा कहां पर किया गया? तो आंसर होगा सीहोर जिले में। मानसिक पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी के द्वारा मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में किया गया था। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के सलकनपुर में प्रसिद्ध बिजासन माता मंदिर भी स्थित है, जिसे सलकनपुर माता मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, जो एग्जाम्स में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, 10 लाख आबादी वाले जिले में स्वच्छता के शीर्ष पर कौन सा शहर है? तो आपका आंसर होगा इंदौर। इंदौर शहर 10 लाख आबादी वाले जिले में स्वच्छता में शीर्ष स्थान पर है।
इंदौर को मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी और खेल राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश बजट 2019-20 किसने पेश किया? तो आंसर होगा तरुण भनोट ने। मध्य प्रदेश बजट 2019-20 को तरुण भनोट जी के द्वारा पेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, युवा स्वाभिमान योजना के अंतर्गत लाभार्थी को कितने दिन का रोजगार दिया जाता है? तो आंसर है 100 दिनों का। युवा स्वाभिमान योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा की गई है, जिसके अंतर्गत लाभार्थी को 100 दिनों का रोजगार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का जन्म कहाँ पर हुआ? तो इसका आंसर है महू में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिन्हें भारतीय संविधान के जनक के रूप में भी जाना जाता है या बाबा साहेब अंबेडकर के नाम से भी जाना जाता है, इनका जन्म मध्य प्रदेश के महू में हुआ था। महू का नाम बदलकर अंबेडकर नगर कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर, तो दोस्तों अब हम पढ़ने वाले हैं 14 दिसंबर 2020 में पूछे गए mp gk के महत्वपूर्ण प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो आंसर है पंडित रविशंकर शुक्ल मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे और वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, कड़कनाथ किसकी प्रजाति है? तो इसका आंसर है मुर्गे की। कड़कनाथ मुर्गे की एक प्रजाति है जिसके लिए मध्य प्रदेश राज्य के झाबुआ जिले को जीआई टैग भी दिया गया है और इसके जीआई टैग को लेकर मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ के बीच विवाद चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, अभय खेल प्रसाल स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर है इंदौर जिले में। अभय खेल प्रसाल स्टेडियम इंदौर जिले में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मलाज खंड में किसकी खदानें पाई जाती हैं? तो आंसर होगा तांबे की। मलाज खंड में तांबे की खदानें पाई जाती हैं। मलाज खंड को तांबा नगरी के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, सांची स्तूप कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है रायसेन जिले में। सांची का स्तूप रायसेन जिले में स्थित है, जिसका निर्माण अशोक के द्वारा करवाया गया था। अशोक मौर्य वंश का एक प्रसिद्ध सम्राट था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, गुजरी महल किसने बनवाया था? तो आंसर है फिरोज शाह तुगलक ने। गुजरी महल का निर्माण फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था और गुजरी संग्रहालय मध्य प्रदेश का सबसे प्राचीन संग्रहालय है, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है? तो आंसर होगा बारहसिंगा मध्य प्रदेश का राजकीय पशु है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों, यदि आप लोगों को mp gk के महत्वपूर्ण जीके के क्वेश्चंस देखना है, जो कि खासकर mp POLICE Constable एग्जाम्स के लिए पढ़ाए जा रहे हैं, तो आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं, जो कि mp पुलिस एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, जहां पर आपको Chapter Wise mp gk पढ़ने को भी मिल जाएगा और mp POLICE Constable एग्जाम्स के लिए मॉडल सेट पेपर और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एग्जाम जैसे 2016 2017 में जो पूछे गए जीके जीएस और साइंस के क्वेश्चन है, इन सभी वीडियोस को आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और उन्हें देखकर आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। तो तुरंत प्लेलिस्ट में जाएं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उन सभी वीडियोस को देख के अपने वर्दी पहनने के सपने को साकार करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारत की कौन सी नदी 10% क्षेत्र को कवर करती है? तो इसका राइट आंसर है गोदावरी नदी। भारत की गोदावरी नदी भारत के 10% क्षेत्र को कवर करती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, अब हम पढ़ेंगे 13 दिसंबर 2020 की प्रथम पाली में पूछे गए सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न, जिसमें मैंने mp gk के महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर लिए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, तात्या टोपे स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर होगा भोपाल में। तात्या टोपे स्टेडियम भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, विदेश में टेस्ट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कौन है? तो आंसर होगा मुश्ताक अली, जो कि मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित है। विदेश में टेस्ट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर मुश्ताक अली थे, जो मध्य प्रदेश राज्य से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था दोस्तों, धसान नदी किसकी सहायक नदी है? तो आंसर होगा बेतवा की। धसान बेतवा की सहायक नदी है और बेतवा यमुना की सहायक नदी है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, हिंडोला महल कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा मांडू में। हिंडोला महल, जहाज महल, होशंगशाह महल, यह सभी मांडू में स्थित है। मांडू को सिटी ऑफ जॉय के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ आपसे पूछा गया था, मध्य प्रदेश की स्थापना कब हुई थी? तो आंसर होगा 1 नवंबर 1956 को। मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। आगे आपसे पूछा गया था, सबसे ज़्यादा शिशु मृत्यु दर किस राज्य में है? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश राज्य में। भारत में सबसे ज़्यादा शिशु मृत्यु दर मध्य प्रदेश राज्य में है, यह भी क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी की शुरुआत मध्य प्रदेश में कब से हुई? तो आंसर होगा 2006 से। महात्मा गांधी रोजगार गारंटी की शुरुआत मध्य प्रदेश राज्य में 2006 से शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश में कहाँ पर राष्ट्रीय मानव संग्रहालय स्थित है? तो इसका राइट आंसर है भोपाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो आंसर होगा प्रदेश की राजधानी भोपाल में।
चलिए आगे पढ़ने वाले हैं हम। 12 दिसंबर 2020 की प्रथम पाली में पूछे गए mp gk के महत्वपूर्ण प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, बडोली का मेला कहाँ पर लगता है? तो आंसर होगा दतिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक कौन है? तो आंसर होगा वर्तमान में मध्य प्रदेश के पुलिस महानिदेशक है बी के जौहरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो आंसर होगा नर्मदा नदी पर। मध्य प्रदेश में धुआंधार जलप्रपात जबलपुर के भेड़ाघाट में नर्मदा नदी पर स्थित है। भेड़ाघाट को संगमरमर नगरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, सौ रुपए का सिक्का कब जारी किया गया? तो आंसर होगा विजया राजे सिंधिया के सम्मान में जारी किया गया था। सौ रुपए का सिक्का विजया राजे सिंधिया के सम्मान में जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, वर्ष 2020 में मध्य प्रदेश की कौन सी वर्षगांठ थी? तो आंसर होगा पैंसठवीं वर्षगांठ। मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी और वर्तमान मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 2000 को हुई थी। तो मध्य प्रदेश ने वर्ष 2020 में अपनी कौन सी स्थापना वर्षगांठ बनाई? तो आंसर होगा पैंसठवीं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश सरकार ने कोरोना वायरस के संबंध में कौन सी योजना चलाई है? तो आपका आंसर होगा कोरोना वॉरियर्स योजना, कोरोना योद्धा कल्याण योजना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, दोस्तों अब हम पढ़ने वाले हैं 11 दिसंबर 2020 की प्रथम पाली में पूछा गया mp gk के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सतना की वर्तमान मेयर कौन है? तो आंसर होगा ममता पांडे सतना की वर्तमान मेयर है। सतना जिले में प्रसिद्ध चित्रकूट धाम भी स्थित है और मैहर जो कि शारदा माता मंदिर के लिए प्रसिद्ध है वह भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा जबलपुर को। मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है। इसे मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी के रूप में भी जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, सागर में एरण अभिलेख में भगवान के किस अवतार का उल्लेख है? तो इसका राइट आंसर है बरहा अवतार का। सागर में प्राप्त हुए एरण अभिलेख में बरहा अवतार का वर्णन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया था, गजानन माधव मुक्तिबोध का जन्म कहाँ हुआ था? तो आंसर होगा श्योपुर में। गजानन माधव मुक्तिबोध जो कि हिंदी के महान कवि हैं, इनका जन्म मध्य प्रदेश के श्योपुर में हुआ था। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। यदि आप लोगों को mp gk के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के वीडियो देखना है तो आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।